लुंड्रा धौरपुर मार्ग में इन दिनों दो पहिया चार पहिया वाहन चालकों और राहगीरों को सफर करना धूल के कारण अत्यंत ही कठिन हो गया है। गौरतलब है कि बर्बरिक प्रोजेक्ट लिमिटेड सूरजपुर की ठेकेदार कंपनी द्वारा रघुनाथपुर लुंड्रा धौरपुर छब्बीस किलोमीटर का चौड़ीकरण और उन्नयन का कार्य वर्तमान में किया जा रहा है, लेकिन उक्त सड़क निर्माण ठेकेदार एजेंसी द्वारा सड़क निर्माण के दरमियान जल का छिड़काव न किए जाने से उक्त सड़क से लुंड्रा धौरपुर जाने के लिए वाहन चालकों और राहगीरों को धूल की फाक खाने को मजबूर होना पड़ रहा है। पूर्व में भी उक्त सड़क में उड़ते धूल की परेशानी को प्राथमिकता से नवभारत समाचार पत्र में प्रकाशित किया जा चुका है, लेकिन उक्त सड़क में जल छिड़काव के लिए निर्माण एजेंसी के कानों में जू तक नहीं रेंग रही है। छब्बीस किलोमीटर सड़क निर्माण कार्य के लिए महज दो टैंकर के भरोसे ही जल का छिड़काव किए जाने की बात टैंकर चालक द्वारा कही गई है। इन सड़कों के करीब छोटे व्यवसायियों का व्यवसाय धूल के कारण पूरी तरह से चौपट हो चुका है। सड़क निर्माण कंपनी द्वारा इन सड़कों पर जल का छिड़काव न किए जाने से वाहन चालकों, राहगीरों एवं क्षेत्रवासियों को काफी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है और उनके स्वास्थ्य पर भी इसका दुष्प्रभाव पड़ रहा है। जिला पंचायत अध्यक्ष, सी जी एम एस सी बोर्ड के अध्यक्ष का इन सड़कों से गुजरना आम है, लेकिन लग्जरी वाहन में आम जनता की तकलीफों से उन्हें लेना देना नहीं है। आम नागरिक इन सड़कों पर धूल की फाक खाने को मजबूर है। सड़क निर्माण कंपनी द्वारा जल्द ही इन सड़कों पर जल का छिड़काव न करने पर राहगीरों, ग्रामीणों एवं वाहन चालकों द्वारा उग्र आंदोलन की चेतावनी दी गई है, जिसकी जिम्मेदारी सड़क निर्माण कंपनी की होने की बात ग्रामीणों द्वारा कही गई है। Bureau report.